शॉट बॉल पे शॉट कौन केलता है याई अगर मैं होता ना मस बॉल को देखता है और शानदार खुद को एक्सबर्ट समझते हो तो खेलो प्लेयर स्बॉर्ट पर लोएस्ट एंट्री फी में इस गेम में फाइनाशल रिस्क है और लट लग सकती है कृपिया जिमदारी से खेलें और अपनी रिस्क पे खेलें कर रहे थे उसके बारे में भी उन्होंने बोला उसके बाद में जो पूर्व कप्तान है वो थोड़े से सेलेक्शन को लेकर के तिल मिलाएं है तो ये तीन बड़ी खबरे थी उसके बाद जो बाकी खबरें वो भी बताएंगे टायका की सरजरी हुई है उससे जूड़ी खबर भी है तो एक एक करके खबरें खबरों की शुरुआत कर लेते हैं तो राश्य का पहली खबर कौन सी रही गया जमरी मुझे लगता है पहली खबर तो ये बतानी बनती है कि अग्षा अग्षा नहीं पढ़ पाएंगली के बल्लेबाद और कल हमने और अपने देखा भी अक्षा बटेल ने जिस तरह से विकेट निकाले हैं इंगली को कुछ समझ नहीं आया उनको बिल्कुल भी खेलने नहीं दिया कल और लगातार उनका दूसरा फाइव विकेट हा है यह और अपने आप में और लोकल बॉय हैं तो और भी ज्यादा खोशुबह होंगे प्लस इतना बड़ा यह टेस्ट मैच था मोटेरा में खेला जारा एकसाइटमेंट थी इतनी ज्यादा वहां पर पर परफॉर्मेंस ऐसी देना जहां प्रेसिडेंट हो और अपने आप म नहीं पड़ पाएं इंग्लेंड के बल्लेबास तो वही चीज थी और उन से उनकी स्ट्रेटिजी के बारे में पूछा गया कि आपने किस तरह की प्लानिंग के साथ गेंद बाजी करी थी तो उन्होंने बोला पिछ पर गेंद वह इसके डो रहा था तो इसके कारण उन्हो मजबूत सिचुएशन में है पहला दिन भी इंडिया के कंट्रोल में था दूसरा दिन भी इंडिया के पूरे कंट्रोल में है एक सो बारा मनाय थे इंग्लिंड ने जिसके जवाब में अब तक इंडिया 99 बना चुका है अल्रेडी तीन विकेट गिर चुके हैं जिसमें सब जगह जो रहती हैं उससे काफी जाथ अलग है तो विराट कोली ने बोला कि जो ट्रेशनल लाइड रहती हैं उस तरह की लाइट यहां पर नहीं है यह लाइट थोडी सी अलग है और जिस तरह से दोभाई के स्टेडियम मेरेंग ऑफ फायर जो जो बोला जाता है वहां पर फिल्डिंग करते समय थोड़ी सी दिक्कत महसूस होती है तो विराट कोली को इसी बात के चिंता थी किया वैसा ही कुछ यहां पर होगा वैसी ही लाइट्स में दुबाई में तो उनको बस यही कंसर्ण था कि जो बैठने की हैं वह और इंज कलर की थी तो वह तो बाद में प्रॉब्लम आएगी पहले वह कंसर्ण थे कि लाइट जो है उनकी वजह से कहीं फिल्डिंग में प्रॉब्लम ना हो और विजिबिल्टी बॉल की जो है वह डिस्टर्ब ना हो लेकिन ऐसी कुछ बात तो लगी नहीं कल मैच में के दौरान भी और नहीं प्रेस कांपरेंस म रहती है उसके सामने आप एक्सपेरिमेंट्स नहीं कर सकते इंग्लेंड आप सबको पता है कि इंग्लेंड रोटेशन पॉलिशी के हिसाब से टीम सेलेक्शन कर रहा है जो भी प्लेयर्स रहते हैं सबको रेस्ट मिलता है बकायदा और क्योंकि यह बायो बबल है बहुत समय है वह थोड़ा जो भी सेलेक्शन किया है इंग्लेंड ने और टीम मैंजमेंट ने इंग्लेंड की और उन्होंने ट्वीट करके बोला है कि वही जो आपने कहा कि जब आप दुनिया की बेस्ट टीम को फेस करने जा रहे हैं तो आप अपनी भी बेस्ट टीम लेकर जाते हैं है और यह जो रोटेशन पॉलिसी है इससे वह उन्होंने थोड़ा सा नाराजगी जताई है और देखते हैं इस पेंग्लेंड की तरफ से कुछ आता है जबाब या नहीं बिल्कुल अच्छा अगली खबर की तरफ जो हम बढ़ेंगे अगली खबर है अगली खबर है अगली खबर है खबर आपने है इस पोटए है तो उसके बाद उनके पैर में काफी चोट आई थी और देर राग तक उनकी सरजरी चली और उसके बाद होश सुब्लिन काफी मेजर आपस करते कि वह जल्दी ठीक हो जाए और इसके बाद हूश में है अब जूडियों होई इ इशान शर्मा के नाम रहा तो एक अच्छी बात रही हलाकि उमीद ही की जा रही थी कि इशान शर्मा जबदस प्रदशन देंगे लेकिन पिछ वैसी थी तो इस वज़े से इस पिन के इंबाजो को मदद मिल रही थी और उसके कारण विराट कोली के जो डिसीजन से वो एक के बाद एक के बाद एक सारे सही होते चले गई और पिर इशान शर्मा को विराट कोली का बहुत सही जा रहा है कि उन्होंने अपनी RCB में देवदर पाडिकल को बनाए रखा ह है जिससे काफी ज्यादा भरूसा आ रहा है क्योंकि मैक्सविल का परफॉर्मेंस करता लग नहीं रहा है कि वह एक अच्छा बाय है RCB के लिए कि देवदर पाडिकल जिस तरह ऐसे लगातार परफॉर्म कर रहे हैं डोमेंस्ट्री क्रिकेट में और अभी विजय हजारे में फिर से एक और शातक जमा जड़ा है और उडिसा को तो वो थाम्स आप RCB फैंस के लिए लेकिन आपने मैं कहरा तक अलाप से कि आप प्रेडिक्शन मत करिए मत आप उमीद करिए क्योंकि जब आप करतें तो जिंक्स हो जाता है हम सब चाहरे हैं कि विराटका शातक हो शातक को इतने समय से कोशा तक रोका हुआ है उनका बोलने की वज़े से विराटका सौमेस हो गया है क्योंकि आप हर मैच में हर मैच में आप बोलते हैं और यहां पर सब को पता है कि विराटकोली की कितनी सची वैन हो बिलकुत सभी बात है आपके लेकिन इस तरह से चीजे हो रह राजस्तान रॉयल्स को आई पिल से पहले थोड़ा सा जटका है क्योंकि मुस्तफ इजूर ने यह बोला है कि उनके लिए पहले नाशनल ड्यूटी आती है उसके बाद आई पिल आता है तो वो बांगलादेश के लिए खेलना पहले प्रिफर करेंगे जो उनको श्रीलंका क खेलना है और इसी से जुड़ा शाकिब कभी आया था कुछ दिन पहले हमने देखा था लेकिन उन्होंने आई पिल को प्रायर्टी रखा है और जिससे उनका बोर्ट थोड़ा बहुत नराज भी था लेकिन मुस्तफ इजूर ने यह साफ कर दिया है कि उनके लिए नेशन फ पूछा था अपने बोर्ट से कि क्या वो आई पेल खेल सकते हैं हाला कि उनको मंजूरी मिल गई है लेकिन बोर्ट अभी भी थोड़ा सा उनसे खफा दिखाई दे रहा है तो अल्मूस्स सारी खबर हम कवर कर चुके हैं अभी कुछ ऐसी खबर बची नहीं है आल इंग्लें है वहीं दूसरी तरफ साइन नहवाल की तरफ देखेंगे आप तो उनके जो ड्रॉव हैं उनके जो मैचेस होंगे वो थोड़े से टफ मैचेस वहाँ पर आये हैं सामने तो अब देखना यह होगा कि कि इस तरीकी से प्रदर्शन रहता है हमारे दोनों खिलाडियों का और अजभ होगा तो अच्छाव करें और चैंपियंशिप फाइनल में हमारे दोनों प्लेस भीड़े म axis जाहें डो चाहेंगे आज इंडिया वापस अपना मद जबूत गेम कंटिन्ईू करें रोहिट शर्मागी एक और दोसों हो और यह टेस्ट मैच हाथ से जाना नहीं चाहिए क्योंकि वोल्टेस्ट चैंपिंशिप को अगर देखे तो एक भी टेस्ट मैच यहां से टीम इंडिया को हाड़ना नहीं है 3-1 या 2-1 चाहिए रिजल्ट अपने फेवर में और इंग्लिन भी अपनी पूरी जान लगाएगी क्योंकि उनका भी मौका है अभी जाने का उस्ट्रेलिया तो उधर खेर यही मना रहे होंगे कि यह टेस्ट मैच जो है वो टेस्ट सीरीज जो है वो ड्रॉ हो जाए या कुछ जिससे उनका चांस बने लेकिन इंडिया के दिमाग में पूरी तरह से यही है कि एक भी टेस्ट मैच हारना नहीं है और इस टेस्ट मैच में तो खेर आपने इतनी मजबूत स्तिती में है आप और आपने पकड़ रखा है कि आप छोड़ना वैसे ही नहीं चाहेंगे तो सब्सक्राइब हमारे सोशल मीडिया पर आपको मिलेंगे आप वहां पर हमसे बातचीत कर सकते हैं कुछ आपकी सवाल है तो वो भी आप बता सकते कल अला कि कही सारे लोगों ने बोला था कि आपको क्या लगता है क्या घ्यारा होगी यह होगा कुलदीप को काफी लोगों न expect किया था और अक्षर पटेल के ऊपर काफी लोगों ने बोला था कि कुलदीब का जैसा record है उनको खेलना चाहिए तो लेकिन अक्षर पटेल ने दिखा गिया कि उनको क्यों खिलाना बिल्कुल सही फैसला था उनके घर पर और तो ऐसे ही आप लोग हमसे कर सकते हैं अगर कोई suggestion है तो वो भी दे सकते हैं sports तक के साथ ऐसी बने रही है सारा action आपको सिर्फ यही मिलेगा और बस उमीद मैं यही करूंगा कि कल जैसे जिंक्स आपने विराट की शतक की उपर लगाया था आज रोहित की आपने बात करते हैं दोस्तों की वैसा ना हो तो आज चल जाती है आज दो काम जाती है अमारा है लेकि मैं जिंक्स वाली बात बता रहा हूं अपको इसे बहुत अपको डिये आप दोनों को फॉलों कर रखी जिससे भी आएंगे आपको नोटिक्स रखी जाएगे और अभी इनको में अगहीं वस। छटॊ करके बताएग 160 कुमेंगे जिसे करके बताएगे और मने लेकिन जhartत्क नहीं हुआ है डिलकिन जो उनका शैटन ही वशाय ठाल नहीं हूं वह उपसे थोण सा बुरा है थौझ neu始 issa लके हैं। कि दिखेशन के बेल बजा करके इस पोर्ट सक को सब्सक्राइब कर लिए इसके अलावा पी एसल के मैचेश नियुक्ति में बनाना बिलकुल मत भूले आपको दिख रहेंगे आपको डीटेल्स से शुड़ी बीडीटेल्स हैं तो अगर डाउनलोड निक रहा तो डिस्क्रिप सब्सक्राइब करें और हमारे फेस्बुक और इंस्सेग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें